Hello everyone, welcome to firstinvestment. मैं हूं आपका मेंटोर shivansh bhasin. आज हम लोगों ने देखा कि निफ्टी 14,700 के नीचे जाके क्लोज हुई और बैंक निफ्टी 35,500 के नीचे जाके क्लोज हुई। सो मार्केट बहुत ज़्यादा वीक है। अगर मैं बात करूं मार्केट के हाई से, सो निफ्टी अपने हाई से ऑलमोस्ट 5% तक का ड्रॉप दिखा चुका है and bank Nifty almost almost 7% तक का ड्रॉप दिखा चुका है अपने हाई से। हम लोग देख रहे हैं कि प्रीवियस वीक पे हम लोगों ने देखा था कि अराउंड 5 टू 6,000 करोड़ की डीआईआईस ने सेलिंग करी थी एंड एफआईआईस ने सिर्फ मात्र 500 से 600 करोड़ की बाइंग करी थी। तो किस तरीके से हो रहा है मार्केट के अंदर, क्या मार्केट यहाँ से और ज्यादा गिर सकती है, उसके बारे में बात करने वाले हैं। अब एक्सपायरी बहुत ज्यादा नजदीक है फरवरी की, तो मैं उसकी ज्यादा बात नहीं करने वाला। उसके लिए मैं कंटिन्यूसली जो डेली वीडियोस अपलोड करता हूं उस पर मैं आपके साथ निफ्टी बैंक निफ्टी के सेटअप्स शेयर करते रहूंगा। बट मैं इस वीडियो में बात करने वाला हूं कि मार्च का सिनेरियो क्या हो सकता है, क्योंकि हमें फ्यूचर की तैयारी करनी पड़ेगी एंड मार्च सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। क्या रीजन है उसके बारे में भी हम लोग बात करेंगे। तो यहाँ पर मैं आप लोगों को इस वीडियो में बताने वाला हूं कि किस बिहेवियर से कौन से ऐसे फैक्टर्स मुझे देखने को मिले हैं कि मैं आप लोगों को कह रहा हूं कि मार्केट शायद मार्च में गिर सकती है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, अपने लैपटॉप की तरफ चलते हैं, वहां पर एनालाइज करते हैं एंड आप लोगों को मैं निफ्टी का भी सेटअप दिखाऊंगा एंड कुछ फैक्टर्स भी आप लोगों को बताऊंगा कि जिसके बेसिस पे मुझे लगता है कि मार्केट पे एक सेल ऑन राइस स्टार्ट हो सकता है। तो चलिए चलते हैं एंड हम लोग मिलते हैं वीडियो की आखिरी।
सो लेट्स स्टार्ट एंड देखते हैं कि मार्केट किस तरीके से वर्क कर सकती है एंड मार्च में हम लोगों को किस तरीके के ट्रेड्स मिल सकते हैं। सो, सबसे पहले मैं निफ्टी की बात करना चाहूँगा और निफ्टी से मैं फिर फैक्टर्स की तरफ बढ़ूंगा और कंपैरिजन करूंगा कि किस तरीके से हम लोग देख सकते हैं कि मार्केट पे क्या अब यहाँ पर एक करेक्शन आ सकता है, क्या मार्केट यहाँ से एक रिकवरी दिखा सकती है। तो चलिए चलते हैं एंड नेक्स्ट वीडियो जो मैं लेकर आऊँगा वो साढ़े नौ दस बजे तक आ जाएगी, जिसमें मैं कल के स्टॉक्स आप लोगों को बताऊंगा जो कि आप लोग ट्रेड कर सकते हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। एंड गाइज अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करना ज़रूर करना and let's aim for a thousand likes, और अगर आते हैं तो मैं ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस आप लोगों के सामने और लेकर आते रहूँगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आप देख सकते हैं कि मैंने निफ्टी का चार्ट ओपन करा हुआ है, ठीक है। निफ्टी के चार्ट्स पे अगर मैं आप लोगों को दिखाऊं तो आप देख सकते हैं दिस इज द टॉप और आज की क्लोजिंग आपको ये दिख रही है, ठीक है। जिस टाइम पे मैं ये बना रहा हूं दैट इज 22 फेब को बना रहा हूं मैं ये वीडियो एंड हम लोग मार्च की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो आप देख सकते हो ऑलमोस्ट अपने टॉप से निफ्टी ऑलमोस्ट 5% तक का करेक्शन कर चुकी है, ठीक है। Yes we can call it a retracement also. क्यों हम लोग इसे रिट्रेसमेंट अभी कह रहे हैं? बिकॉज इसने अपनी तक अपने प्रीवियस हाई को ब्रेक नहीं करा एंड अपने प्रीवियस सॉरी प्रीवियस लो को ब्रेक नहीं करा एंड प्रीवियस हाई के ऊपर ही अभी तक ट्रेड कर रहा है, ठीक है। तो अभी भी हम लोग इसे एक रिट्रेसमेंट कह सकते हैं। बट एक चीज और ऑब्जर्व करते हैं, सबसे पहली चीज़, अगर मैं आर एस आई का यूज़ करता हूँ, सी ये मैंने आर एस आई लगा रखा है एंड आप यहाँ देख सकते हैं कि मैंने निफ्टी का चार्ट भी लगा रखा है। अब मैं ट्रेंड लाइन का यूज़ कर रहा हूँ, अगर देखिएगा ये आर एस आई पे मैंने एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ करी, आपको डाउन साइड दिख रही है, ठीक है। अब यहाँ पर मैं एक और ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर रहा हूँ from this level to this level. अब मैं निफ्टी पे ड्रॉ कर रहा हूँ, आप देख सकते हैं, आपको दिख रहा है ना कि आरएसआई डाउनवर्ड स्लोपिंग जा रही है एंड जो मार्केट है, जो निफ्टी है, वो अपवर्ड मूवमेंट दिखा रही है। तो यानी कि आरएसआई में एक डाइवर्जन देखने को मिल रहा है और यहाँ पर हमें एक अच्छे से बता रहा है कि यहाँ से मार्केट गिर सकती है। डेफिनेटली यहाँ से मार्केट एक बार फॉल दिखा सकती है बिकॉज आरएसआई अगर बोल रहा है कि डाउन साइड में तो डेफिनेटली मार्केट डाउन साइड पे ही जाएगी, ठीक है। चलिए कोई बात नहीं, अभी फैक्टर्स की तरफ बढ़ने से पहले मैं आप लोगों को कुछ पैटर्न्स बताना चाहूँगा जो पैटर्न्स इसके अंदर बन रहे थे एंड हम लोगों ने मल्टीपल बार अपने जिन लोगों को हम लोग सिखा रहे हैं उनको बताए थे। तो चलिए let's first of all go to monthly time frame. Okay, monthly time frame पे व्हाट वी आर सीइंग, ये देखिए ये प्रीवियस हाई था, प्रीवियस हाई था ट्वेल्व थाउजेंड फोर हंड्रेड रुपीज़ का एंड हमारा लो क्या था seven thousand five hundred and thirty four rupees का। So okay, let's use Fibonacci extension. Fibonacci extension क्या करता है, जब भी किसी प्रीवियस हाई का ब्रेकआउट होता है, ठीक है, क्लियरली समझना बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है ये। कभी भी एक प्रीवियस हाई का लाइफ टाइम हाई भी आप कह सकते हैं, अगर उसका ब्रेकआउट होता है तो फिबोनाची एक्सटेंशंस एक थ्री एक्सटेंशंस हमें प्रोवाइड कराता है जहां पर हम लोग देख सकते हैं कि वो पर्टिकुलर स्टॉक या इंडेक्स रीच कर सकता है, जो कि एक लास्ट पॉइंट होता है कि वहां तक वो स्टॉक जा सकता है और वहां पर हम लोग देख सकते हैं कि प्रॉफिट बुकिंग या वहां से नीचे आ सकता है। तो चलिए फिबोनाची एक्सटेंशन का यूज करते हैं। फिबोनाची एक्सटेंशंस का मैंने आ, लगाया एंड फिबोनाची एक्सटेंशन यूज करते हैं टॉप डाउन एनालिसिस पे। सबसे पहले टॉप पे देखा एंड उसके बाद यहाँ देखा, ठीक है, सॉरी फिबोनाची एक्सटेंशन वो हमारा जो लो है दैट इज 7358 एंड जो हमारा टॉप है उस पे एंड दोबारा इस तरीके से, ठीक है। अब यहां पर आपको एक चीज बहुत इजीली समझ में आ रही होगी, जब अपने इसने प्रीवियस हाई का ब्रेक करा, मैंने आपको बोला कि ये थ्री एक्सटेंशंस प्रोवाइड कराता है कि जहां पर पॉसिबिलिटी होती है कि वहां से वो स्टॉक रिवर्स कर सकता है, ठीक है। आप देखिए ये थ्री लाइंस आपको दिख रही हैं, विजिबल हो रही हैं, मैं थोड़ा और जूम कर देता हूं आप लोगों के लिए, ठीक है। ये थ्री लाइंस आपको विजिबल हो रही हैं, इस लाइन पे आप देखती हैं ये हमारे थ्री टारगेट्स होते हैं कि जब भी प्रीवियस हाई का ब्रेकआउट देगा ये थ्री टारगेट्स हमारे रीच करेंगे।
क्या इसने लास्ट टारगेट को रीच कर दिया? जो निफ्टी का हाई था दैट इज 15,450 या 400 रुपीस का लेवल, दैट इज द 1.618 का फिबोनाची एक्सटेंशन लेवल, एग्जैक्ट उसको टेस्ट करा और वहां से हम लोगों ने एक 5% की प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली है। और ये हम अपने क्लाइंट्स को बहुत टाइम से बताते हुए आ रहे हैं और हम लोगों ने यूट्यूब वीडियोस पे बहुत पहले इसमें बताया भी था। एग्जैक्ट अगर वहां से हम लोग सेलिंग करते हैं तो हम लोगों को बहुत अल्टीमेट प्रॉफिट्स भी मिलते हैं। यस, आज भी मैंने सॉरी फ्राइडे को मैंने 600, अ, मतलब 600 क्वांटिटीज बैंक, अ, निफ्टी की कॉल ऑप्शन को शॉर्ट करा था एंड अराउंड 97 पे और मैं 18 पे ही निकला हूँ, लास्ट प्राइस पे ही निकला हूँ, तो मुझे 45 समथिंग थाउजेंड का प्रॉफिट हो गया। बट मैंने एग्जिट कर दिया वो पोजीशंस को बिकॉज मैं होल्ड नहीं करना चाहता, उसका भी रीज़न मैं आपको बताने वाला हूँ, ठीक है। सो एक चीज़ हमें कंफर्म हो गई है कि यही एक लेवल था जहां पर एक रिवर्सल पॉइंट था जो कि आ सकता था, एग्जैक्ट उसी लेवल से एक सेलिंग प्रेशर हमें देखने को मिला। ओके, चलिए कोई बात नहीं, let's move to weekly time frame. Weekly time frame पे अगर मैं आप लोगों को दिखाता हूं तो एक पैटर्न बना, एक हार्मोनिक पैटर्न। उस हार्मोनिक पैटर्न को हम लोग कहते हैं bearish butterfly pattern. Let me show you that also. या सो ये एक बियरिश बटरफ्लाई पैटर्न बना है। अगर आप लोगों को पता होगा कि वो क्या होता है तो आप लोगों को बहुत इजीली समझ में आ जाएगा जो मैं आप लोगों को बताने की कोशिश कर रहा हूं। See this is the level. ये एक बियरिश बटरफ्लाई बनाया है एंड जो इसका टॉप होता है वो एग्जैक्ट 1.618 का होता है और वहीं पर ही वो उस पर्टिकुलर स्टॉक रिवर्स करता है। अब अगर मुझे इसके टारगेट्स फाइंड करने हैं, अब बियरिश बटरफ्लाई बन गया, अब उसके टारगेट्स कैसे फाइंड करे जाएंगे, तो आप देख सकते हैं जो ये पॉइंट होता है that is the C point and ये है डी पॉइंट, ठीक है। तो हम देखते हैं यहां पर हम लोग फिबोनाची रिट्रेसमेंट को ड्रॉ करते हैं सी पॉइंट से लेके डी पॉइंट तक, ठीक है। जब हम लोग सी से डी तक फिबोनाची रिट्रेसमेंट को ड्रॉ करते हैं तो हमारे जो टारगेट्स होते हैं वो मिन मतलब मैक्सिमम टू मैक्सिमम तो कहीं पर भी जा सकता है, वो बहुत नीचे तक भी जा सकता है, बट हम लोग जो मिनिमम टारगेट्स लेकर चलते हैं, मैं तीन टारगेट्स लेकर चलते हैं। फर्स्ट टारगेट इज, यहां पर आप देख सकते हैं, मैं जूम करके दिखाता हूं आपको, 0.236, ये हमारा फर्स्ट टारगेट होता है जो कि आपको दिखा रहा है 13,800 रुपीज का। हमारा जो सेकंड टारगेट होता है दैट इज 0.382, जो कि हमारा होता है 12,870 का। एंड हमारा जो लास्ट टारगेट होता है दैट इज 12,111 रुपीज का। तो स्टॉक यहां तक भी आ सकता है, बट ये नहीं है कि कंटिन्यूस फॉल होगी। ये लेवल एक रेजिस्ट सपोर्ट का काम कर सकता है, इस लेवल से बाउंस भी कर सकता है और ऊपर की तरफ भी जा सकता है। इसीलिए हम आप लोगों को थ्री टारगेट्स प्रोवाइड कराते हैं कि आप फर्स्ट टारगेट पे अपनी कुछ क्वांटिटीज पे प्रॉफिट बुकिंग कर लो, स्टॉप लॉस को ट्रेल करके थोड़ा नीचे ले आओ, अपने सेल प्राइस पे ही ले आओ, एंड उसके बाद जब भी वो नीचे जाए अपने स्टॉप लॉस को ट्रेल करते रहो एंड अपनी प्रॉफिट्स को बुक करते रहो।
तो इसी के बेसिस पे जो मुझे एक्सपेक्टेड टारगेट्स लग रहे हैं कि बारह हज़ार, साढ़े बारह हज़ार तक भी आ सकता है मार्च के अंदर। एक रीज़न और है, देखिए सबसे पहली चीज़ हम लोगों ने जब चार्ट पैटर्न्स को स्टडी करा या चार्ट में एनालाइज करा तो हमें पता चला निफ्टी बहुत ज़्यादा वीक है। एक आरएसआई डाइवर्जन होना daily time frame, weekly time frame पे भी अपने रिवर्सल पॉइंट तक पहुंच गया था जो कि 1.618 है, एंड वीकली टाइम फ्रेम पे भी इसने एक बियरिश बटरफ्लाई पैटर्न बनाया है। सो क्या यहाँ से मार्केट हम लोगों को डाउन साइड लग रही है? यस, अगर हम लोग मल्टीपल टाइम फ्रेम एनालिसिस कर रहे हैं फॉर नेक्स्ट मंथ तो यस हम लोगों को लग रहा है कि मार्केट यहाँ से वीक हो सकती है। तो चलिए अब फैक्टर्स के ऊपर चलते हैं एंड उसके बेसिस पे डिसाइड करते हैं कि वो क्या इस गिरावट को, क्या जो ये हमारे टेक्निकल्स हमें बता रहे हैं कि यहाँ से मार्केट गिर सकती है, क्या उसे सस्टेन कर रहा है, क्या उसे प्रूफ कर रहा है। तो चलिए टेक्निकल्स को अब हटा के फैक्टर्स की तरफ मूव करते हैं, ठीक है। तो मैं इसे रिमूव कर देता हूं फर्स्ट ऑफ ऑल, ठीक है। अब यहां पे हमारा जो यूज है सबसे पहले है India Vix. India Vix आज 14.47% राइज करी है। अब मैं अगर आप लोगों को बताऊं India Vix क्या है तो मैं बहुत शॉर्ट में बता दूंगा। India Vix एक वॉलेटिलिटी इंडेक्स होता है, ठीक है। India Vix एक वॉलेटिलिटी इंडेक्स होता है। गाइस एक मिनट आप वेट करिए, मैं अपना सिस्टम को ज्वाइन कर देता हूं तो मैं आपको लिख कर बताऊंगा कि किस बढ़िया तरीके से मैं आपको India Vix समझा सकता हूं। Just wait a second, okay okay so मैंने कनेक्ट कर दिया है। अब या मैं अब आप लोगों को बताता हूं India Vix क्या होता है। India Vix एक वॉलेटिलिटी इंडेक्स होता है, ठीक है। हमें बताता है कि मार्केट पे नेक्स्ट थर्टी डेज के अंदर, नेक्स्ट थर्टी डेज के अंदर कितनी ज्यादा वॉलेटिलिटी आ सकती है, ठीक है। India Vix हमें एक रेंज के बारे में पूरा बताती है कि एक रेंज पता लगती है हमें India Vix के थ्रू। अब मैं आप लोगों को एग्जाम्पल्स के तौर में बताता हूँ, ठीक है। अगर आप मान के चलो, अभी हम एक एग्जाम्पल ले रहे हैं, ठीक है। अगर आप मान के चलो कि जो स्पॉट प्राइस है निफ्टी का, अभी निफ्टी का जो स्पॉट प्राइस है दैट इज टेन थाउजेंड रुपीज का, ठीक है। अब जो India Vix है, India Vix जो है, ठीक है, आप खुद भी जाके स्टडी करना, आप लोगों को इंटरनेट पे भी मिल जाएगा। अगर India Vix फॉर एग्जांपल हम मान के चल रहे हैं ट्वेंटी रुपीज पे ट्रेड कर रहा है, ठीक है, तो हम ये कह सकते हैं कि जो इसकी अपसाइड है, निफ्टी की जो अपसाइड है, जो निफ्टी की अपसाइड है फॉर द नेक्स्ट ईयर, मतलब एक साल की जो अपसाइड है फॉर ईयर की हम बात कर रहे हैं, that is twenty percent on upside of ten thousand, यानी कि वो 12,000 तक ऊपर जा सकता है और 20% इस ईयर में नीचे भी आ सकता है, ठीक है। ऑफ 10,000 अगर हम देखें तो यानी कि वो 8,000 तक भी आ सकता है। तो ये एक रेंज बन जाती है कि इस रेंज के अंदर मार्केट या निफ्टी एक साल तक कंसोलिडेट कर सकती है। अब 20 जो मैंने आपको ये India Vix बताया ये फिक्स्ड नहीं होता, ये हर दिन चेंज होते रहता है। जिस तरीके से हम लोग देखते हैं वॉलेटिलिटी बढ़ती रहती है, India Vix भी ऊपर बढ़ते रहता है, या वॉलेटिलिटी कम रहती है तो India Vix भी नीचे आते रहता है। तो इसी लेवल से अब आप मान के चलिए कि अभी India Vix चल रहा है 25.47 रुपीस पे, और अभी जो निफ्टी का राइट नाउ जो स्पॉट प्राइस है दैट इज 14,675। तो आप अभी वीडियो पॉज करिए और हमें कमेंट सेक्शन के अंदर बताइएगा कि यहाँ से एक साल के अंदर अंदर निफ्टी कितनी परसेंट की अपसाइड दे सकता है और कितने परसेंट का डाउन साइड दे सकता है। ये बेसिस पे मैंने आपको बता दिया, आपको पता है आपको क्या करना है। 14,675 इंटू आपको 25 करना है परसेंट और अपसाइड के लिए, और इंटू डाउन साइड करना है आपको डाउन साइड के लिए, ठीक है। अब हम लोगों ने जनरली क्या देखा, सी अभी कोविड का पेंडेमिक जब आया था मार्च में, तो हम लोगों ने देखा था कि जो इंडिया का वॉलेटिलिटी इंडेक्स था वो ऑलमोस्ट 80 रुपीस तक चला गया था, ठीक है। 80 रुपीस तक जाना मतलब बहुत ज्यादा वॉलेटिलिटी बढ़ जाना, ठीक है, एपिकली वॉलेटिलिटी बढ़ जाना। अगर मैं आपको बताऊं, ठीक है, 10,000 रुपीस स्पॉट प्राइस है और 80 रुपीस अगर India Vix चल रहा है, तो आप मुझे बताइएगा ये 8,000 रुपीस की रेंज बन गई है on upside from this particular spot level और फ्रॉम अ डाउन साइड, ठीक है। तो हम लोग मान के चल सकते हैं कि 16,000 रुपए की एक रेंज बन के चल सक, चल चुकी है। तो इतनी ज्यादा जो वॉलेटिलिटी हो जाती है तो मार्केट पे हम लोगों को सिनेरियोज को देखना पड़ता है, क्या ये वॉलेटिलिटी अप ट्रेंड में आ सकती है या ये वॉलेटिलिटी डाउन ट्रेंड में आ सकती है। इसीलिए हमें India Vix बताता है कि 20% अपसाइड भी जा सकता है या फिर डाउन साइड भी जा सकता है, ये नहीं कि दोनों साइड वो जाएगा, ठीक है। पॉइंट समझ रहे हैं आप लोग। तो इसी के बेसिस पे अभी 25 रुपीस पे ट्रेड कर रहा है। और अभी मैं आप लोगों को ना India Vix और निफ्टी का चार्ट को कंपैरिजन करके भी दिखाता हूं एंड उसके बाद हम लोग चेक करेंगे, ठीक है, आपको तब क्लियरली समझ में आ जाएगा। चलिए मैं चार्ट्स को ओपन कर देता हूं एंड मैं यहां पे India Vix को ओपन करता हूं। अब हम लोग देखेंगे मार्च में जो एक सेल ऑफ आया था वो सेल ऑफ में India Vix क्या कर रहा था एंड उसके बेसिस पे हम लोग देखेंगे, ठीक है। जस्ट वेट अ सेकेंड, ठीक है। यहां पर हम लोग ने देखा था एक सेल ऑफ आया था ऑलमोस्ट 12,000 से हम लोग ने देखा था 40% का एक डाउन साइड हमें देखने को मिला था। सो ये किस तरीके से आया था, आप India Vix को यहां पर ध्यान से देखिएगा। सी यहां पर आप लोग देख रहे हैं India Vix ऑलमोस्ट 9 मार्च से, ठीक है, एक सेकेंड, यस, अगर आप India Vix को देखेंगे, देखिए यहाँ से फॉल आना स्टार्ट हुआ था फ्रॉम फरवरी सेवनटीन्थ ट्वेंटी ट्वेंटी से, और आप लोग देख रहे हैं कि यहाँ पर जो India Vix है वो इंक्रीज हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है, ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट 86 रुपीस तक India Vix चला गया था। और जब वो 86 रुपीस पे था, हम लोगों ने देखा था कि जो डाउनफॉल आई थी इंडिया निफ्टी के अंदर वो आई थी 40% की। बट जब ये कूल डाउन होना स्टार्ट हुआ, आप देखिएगा ये आपको लाइन दिख रही है, जब ये कूल डाउन होना स्टार्ट हुआ तो हमारी मार्केट भी राइज करना स्टार्ट कर गई। ठीक है, आप देखिए अब आपको समझ में आ रहा है, इसी लेवल से ये नीचे आना स्टार्ट हुआ India Vix और वो ऊपर जाना स्टार्ट हुआ। अब यहां पर क्या हो रहा है, जिस लेवल से ये बढ़ना स्टार्ट हुआ था और मार्केट गिरना स्टार्ट हुई थी, वो लेवल दोबारा आ गया है। ठीक है, मैं आप लोगों को दिखाता हूं, वो लेवल दोबारा आ चुका है। एंड सी देखिए ये लेवल दोबारा आ चुका है एंड अगर ये इसके ऊपर क्लोजिंग कर देता है डेफिनेटली तो हम लोगों को एक अच्छे लेवल्स देखने को मिल सकते हैं ऑन अ डाउन साइड। अब मैंने डाउन साइड क्यों बोला, क्योंकि India Vix हमें बता रही है अप साइड या डाउन साइड दोनों तरफ जा सकता है, बट हमें उसे प्रैक्टिस करने के लिए, हमें उसे ऑब्जर्व करने के लिए हमें चार्ट पैटर्न्स को स्टडी करनी पड़ती है। तो चार्ट पैटर्न्स को स्टडी कर रहे हैं, मैं बता रहा है कि वो डाउन साइड है, और भी फैक्टर्स अगर हमें बताते हैं डाउन साइड है तो डेफिनेटली अगर India Vix इस लेवल को ब्रेक करता है, ये जो रेंज के अंदर कंसोलिडेट कर रहा है, अगर इसको ब्रेक करके ऊपर जाता है तो डेफिनेटली हम लोग 25% तक का डाउनफॉल भी एक्सपेक्ट कर सकते हैं। Are you understanding my point? 25% तक का डाउन साइड भी हम लोग एक्सपेक्ट कर सकते हैं। चलिए कोई बात नहीं, अब आप देखिएगा ये एग्जैक्ट इस रेंज के अंदर ट्रेड कर रहा है फ्रॉम जुलाई, जुलाई से। अगर ये कल इसके ऊपर ब्रेक कर देता है और ये 25 के ऊपर ट्रेड करना स्टार्ट कर देता है 26 रुपीस के ऊपर, सो डेफिनेटली वॉलेटिलिटी बहुत ज़्यादा इंक्रीज होगी। हम लोग देख रहे हैं कि जो डी I Is हैं वो डेफिनेटली बार बार सेलिंग कर जा रहे हैं, पिछले हफ्ते भी सेलिंग हुई थी और डेफिनेटली आज भी सेलिंग करी होगी। एफ I Is भी बहुत कम क्वांटिटी पे ही बाइंग कर रहे हैं, वो भी पुट ऑप्शंस को ही बाय कर रहे हैं और अपनी थोड़ी बहुत पोजीशंस को हेज करने के लिए बाय कर रहे हैं। सो डेफिनेटली यहाँ पर मार्केट वीक हो गई है। ठीक है, मार्केट एक एग्जैक्ट उस टॉप पे आ चुका है, ऑलमोस्ट डबल हो चुका है मार्केट एक साल के अंदर अंदर, कि ये एक ओवर वैल्यूड हो चुकी है market. So definitely I am thinking, और मुझे लग रहा है, मैं सोच नहीं रहा, आपके सामने मैंने सारा डाटा प्रेजेंट करा हुआ है कि यहां से मार्केट एक फॉल दिखा सकती है। नॉट एट दिस पॉइंट, एक बार मार्केट दोबारा ऊपर जाए क्योंकि ये कंसिस्टेंट फॉल आई है, तो एक बार मार्केट दोबारा ऊपर जा सकती है, बट उसके बाद एक फॉल आ सकता है। और चलिए और रीजंस की बात करते हैं, ये अकेला India Vix रीजन नहीं है, बट ये था जब ये ऊपर जा रहा है तो एक बैड साइन है और यहां पर हम लोग एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि मार्केट फॉल हो सकती है। आप लोगों को मैंने कोरिलेशन बता दिया था, एक इन्वर्सली कोरिलेशन है। अगर India Vix राइज करता है तो जनरली हम लोग देखते हैं एक सेलिंग प्रेशर मार्केट के अंदर आता है, और कभी भी India Vix अगर नीचे आता है तो हम लोग देखते हैं कि मार्केट के अंदर एक अपसाइड आती है।
ठीक है, अब हम बात करते हैं Bond Yields की। यूएस ट्रेजरी Bond Yields की अगर हम बात करें तो वो ऑलमोस्ट, ऑलमोस्ट एक साल के अंदर अंदर 280% ग्रो कर चुका है, राइज कर चुका है। अब यहाँ पे क्या हो रहा है, Bond Yields सब लोगों को पता है कि वो एक सेफेस्ट जगह होती है मनी को इन्वेस्ट करने के लिए, वहां पर हमें एक सेफेस्ट रिटर्न मिलता है विदाउट एनी रिस्क। अब आप लोग एक बात समझिए, जब मैं बात कर रहा हूँ Bond Yields की तो मैं यूएस Bond Yields की बात कर रहा हूँ। हम लोग क्या देख रहे हैं कि जब, अ, एफ आई आईज का यहाँ पर जितना ज्यादा फ्लो आया है मनी का, जितना ज्यादा मनी का फ्लो आया है, अब अगर वो यहाँ से निकालना शुरू करते हैं, because market at its top, market over valued है, मार्केट टॉप में है, India Vix भी राइज कर रहा है, इकोनॉमी भी थोड़ी बहुत स्टेबल अभी नहीं है, ठीक है। हम लोग देख रहे हैं कि महाराष्ट्र में अभी भी 10,000 तक के डेली बेसिस में कोविड के, अ, रिजल्ट्स आ रहे हैं, वहां पर पेशेंट्स हो रहे हैं, तो मार्केट अभी और इंडिया मतलब स्टेबल नहीं है, ठीक है। दूसरी बात, ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ फेब को आ रहा है, अ, इस, अ, फेब का है एक्सपायरी, मंथली एक्सपायरी। ट्वेंटी सिक्स्थ को जीडीपी क्वार्टर थ्री का, अ, डाटा आ रहा है एंड ज़्यादा नहीं आने वाला है। यस, अभी दो क्वार्टर से हम लोग देख रहे हैं नेगेटिव में आ रहा है, शायद ये पॉजिटिव में आ जाए, बट पॉजिटिव में भी इतना अच्छा नहीं आ रहा, ठीक है। तो वो भी हमें देखना है, जो एजम्पशन लगा रही है, अ, मार्केट, जो एनालिस्ट एजम्पशन लगा रहे हैं कि शायद वो पॉजिटिव में आ सकता है, अगर बाय चांस वो पॉजिटिव में नहीं आता तो ये डेडली साइन हो सकता है कि मार्केट यहाँ से और ज़्यादा गिर सकती है। अब जब Bond Yields बढ़ रहे हैं, ठीक है, मैं आप लोगों को Bond Yields का चार्ट्स दिखाता हूँ, टेन ईयर Bond Yields का, ठीक है। See let me show you, ten year, ten years के Bond Yields पे अगर आप देखेंगे, दिस इज द लो, ठीक है, इस लो से लो क्या है 0.368 का, अब क्या हाई है 1.384 का। सो, अब भी यहां पर जिस तरीके से ये राइज कर रहा है, अ, फॉरेन इन्वेस्टर्स जो एफ आई आईज है वो इंडियन मार्केट से यानी कि इमर्जिंग मार्केट से मनी को पुल आउट कर सकती है, पुल कर सकती है, ठीक है, खींच सकती है मार्केट से पैसा, और वो सेफेस्ट जगह इन्वेस्ट कर सकती है जो कि बॉन्ड्स है, वहां पर वो पैसा ज-, लगा सकती है। और उसके बेसिस पे आप देख रहे हो कि अभी स्टिमुलस भी आ रहा है जो कि यूएस लेकर आ चुकी है, लेकर आने वाली है, जो कि 1.98 ट्रिलियन या फिर 1.9 ट्रिलियन का है, उसके बेसिस पे हम लोग देख रहे हैं। अब Bond Yields अगर बढ़ रहे हैं और स्टिमुलस भी आ रहा है, आप लोग देख रहे हैं कि बहुत ज्यादा मनी भी प्रिंट हुई है, इन्फ्लेशन बढ़ने की भी चांसेस है। अभी जो गवर्नमेंट कह रही है, जो एनालिस्ट कह रहे हैं कि शायद इन्फ्लेशन ना बढ़े, बट मुझे पता है जब Bond Yields इस तरीके से राइज करती है, और जब भी आप लोग अगर फ्यूचर पे स्टडी करना, आप लोग इंटरनेट पे सर्च करेगा कि कभी भी अगर मनी सबसे ज्यादा प्रिंट हुई है क्या इन्फ्लेशन आया है नहीं आया, डेफिनेटली इन्फ्लेशन आया है मार्केट के अंदर, और इन्फ्लेशन आएगा तो डेफिनेटली मार्केट यहां से फॉल कर सकती है। तो ये मेनी फैक्टर्स है, Bond Yields राइज कर रहा है, India Vix ऊपर जा रहा है, तो यहां पर टाइम है सेफेस्ट खेलने का, सेल ऑन राइस को अपनाने का। और अगर मार्केट कल के दिन, यानी कि कल ट्यूसडे है, कल के दिन अगर मार्केट ने बाउंस नहीं करा और यहां से गिरना स्टार्ट करा तो मैं कह सकता हूं कि शायद वो रिकवरी भी ना आए, वो एक अपसाइड भी ना आए, वो एक पुल बैक भी ना दे, मार्केट की हम लोग शॉर्ट करने की अपॉर्चुनिटी देख पाए, ठीक है। तो कल की मार्केट पे अगर पुल बैक आता है तो find the particular good entry to short the market, ठीक है। जो मुझे एक्सपेक्टेड है कि ऑलमोस्ट फोर्टीन थाउजेंड, 15,080 या 15,050 तक एक बार टेस्ट कर सकता है और हम लोगों को होप दे सकता है कि मार्केट ऊपर जाएगी, बट एक्चुअल में वैसा नहीं होगा। That is the good time to short the market, ठीक है। पोजीशंस को बहुत कम रखिएगा, पर्टिकुलर गुड स्टॉक्स पे ही लगाइएगा। दूसरी बात, क्रूड ऑयल 65 बैरल, बैरल तक भी पहुंच चुका है, ठीक है। क्या रीजन है उसका? यहां पर हम लोग देख रहे हैं जो भी ऑयल एक्सपोर्टिंग कंट्रीज हैं, ओपेक कंट्रीज हैं, वहां पर देख रहे हैं कि प्रोडक्शन का कट हो रहा है। सऊदी अरेबिया तक भी, जो वहां सऊदी की कंट्रीज है, वहां पर भी हम लोग देख रहे हैं कि 1 मिलियन बैरल पर डे तक वो प्रोडक्शन को कट कर रही है। जब प्रोडक्शन को कट कर रही है, सप्लाई कम है, डिमांड बहुत ज्यादा है, उसकी वजह से हम लोग देख रहे हैं प्राइस ऊपर जा रहा है। क्या इससे इंडिया को इंपैक्ट पड़ेगा? डेफिनेटली पड़ेगा। इंडिया के इंपोर्ट बिल के अंदर, इंपोर्ट बिल के अंदर हम लोग देखेंगे इंपैक्ट बढ़ेगा, बिकॉज 80% तक हम लोग जो देखते हैं कि वो क्रूड ऑयल का जो प्रोडक्शन हमारी कंट्री करती है। अब गई जब क्रूड ऑयल के प्राइसेस बढ़ रहे हैं, जब सप्लाई उतनी है, डिमांड इतनी ज़्यादा, क्रूड ऑयल के प्राइसेस बढ़ रहे हैं, तो हमारे इंपोर्ट बिल के अंदर भी हम लोग देखेंगे कि बहुत ज़्यादा इफेक्ट बढ़ेगा। और उसके बेसिस पे हम लोग देख रहे हैं कि पेट्रोल डीजल के प्राइस 100 रुपये तक पहुंच चुके हैं। अब आप एक बात बताइए, जब 100 रुपये के पहले हम लोगों ने देखा था, बहुत पहले, कि जब 100 रुपये तक का पेट्रोल पहुंचा था, आप उस टाइम का डाटा देखना, सॉरी उस टाइम का आप तब तक ऑटो सेक्टर का इंडेक्स चेक करना, जब जब हम लोग ने देखा 85, 90 या 100 तक पेट्रोल पहुंचे हैं, आप देखना ऑटो सेक्टर नीचे आया, ऑटो सेक्टर ने डाउन साइड करी है, वो डाउन ट्रेंड में चला है। अब ऑटो सेक्टर आप देख सकते हैं कि मार्केट का सबसे इंपॉर्टेंट सेक्टर होता है ऑटो सेक्टर, मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर। अब वहां पर अगर हम लोग देखेंगे कि पेट्रोल के प्राइसेस राइज कर रहे हैं, डेफिनेटली बहुत सारे कंज्यूमर्स हैं जो कि मार्केट पे, जो कि ऑटो सेक्टर पे आ, मतलब व्हीकल परचेज करना नहीं चाहेंगे और वो सारी चीज़ें नहीं करेंगे, उसकी वजह से भी हमारी मार्केट पे और हमारी कंट्री पे इंपैक्ट बढ़ सकता है। एक एक पॉइंट मिला रहा हूं जब मैं आप लोगों के सामने चार्ट्स का पैटर्न, उसके बाद India Vix का कंपैरिजन, उसके बाद Bond Yields का बढ़ना, उसके बाद एफ I का पुल आउट करना, उसके बाद D I I regularly pull out कर रही है, उसके बाद ओवर वैल्यूड हो रही है, क्रूड ऑयल के प्राइसेस इंक्रीज कर रहे हैं, उसी वजह से पेट्रोल के दाम इंक्रीज हो रहे हैं, उसकी वजह से ऑटो सेक्टर पे शायद सेल्स कम हो जाए और वो डाउन ट्रेंड में चले जाए। सारी चीजें इंपैक्ट कर रही है कि मार्केट में डाउन ट्रेंड आ सकता है। मैं नहीं कह रहा अभी आएगा, शायद बाउंस बैक कर जाए उसके बाद डाउन ट्रेंड आ जाए, तो प्लीज बी कॉशियस। मेरा काम है आप लोगों को सतर्क करना, आप लोग ध्यान से ट्रेड करिएगा, ज्यादा ट्रेड अपॉर्चुनिटीज मत फाइंड करिएगा। मैं कहूं तो इंट्राडे में एक या दो में ही ट्रेड करिएगा, नॉट रेगुलर बेसिस, क्योंकि मार्केट अब और ज्यादा वॉलेटाइल होने वाली है। मैं जिस तरीके से ट्रेड करता हूं मैं आप लोगों को बता देता हूं, मैं जनरली हर दिन ट्रेड नहीं करता। मैं यस मैं डेली स्टॉक्स को एनालाइज करता हूं, मैं अपॉर्चुनिटीज फाइंड करता हूं, मैं 10 स्टॉक्स को अपनी वॉच लिस्ट के सामने रखता हूं जब भी मैं इंट्राडे में काम करता हूं।
कभी कभार मुझे दसों में अपॉर्चुनिटी मिलती है, मैं मैं तब भी ट्रेड नहीं करता बिकॉज क्योंकि अपॉर्चुनिटी ज़्यादा अच्छी नहीं होती है, उसमें बढ़िया कंफर्मेशन नहीं होते। सो प्लीज़ बी पेशेंस, ज़्यादा बार बार एग्रेसिवली ट्रेड करने की कोशिश मत करना। बाय साइड के ऊपर कम क्वांटिटी रखना, सेल साइड के ऊपर अगर पुल बैक आता है तो ज़्यादा क्वांटिटी रखना, इस टाइम कम क्वांटिटी रखना, ठीक है। तो मेरा काम था आप लोगों को समझाना गाइस, आप लोगों ने डेफिनेटली कुछ ना कुछ लर्न करा होगा इस वीडियो से। अगर थाउजेंड लाइक्स आते हैं, ऐसी डेडिकेटेड वीडियोस मैं आप लोगों के सामने और लेकर आते रहूंगा। एंड कमेंट सेक्शन के अंदर मुझे जरूर बताएगा कि अभी जो करंट India Vix है वो क्या है, करंट स्पॉट प्राइस क्या है, और यहां से कितना परसेंट निफ्टी बढ़ सकता है इस ईयर और कितना परसेंट गिर सकता है इस ईयर। तो आप लोगों को अपने आप टारगेट पता चल जाएंगे, अगर करेक्शन या क्रैश आता है तो यहां से मार्केट कितना परसेंट गिर सकता है। तो चलिए मैं इस वीडियो को एंड करता हूं, मैं मिलता हूं आप लोगों से अगली वीडियो पे। कमेंट सेक्शन के अंदर हमें जरूर बताएगा, अपना प्यार जरूर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा अगर आप लोग नए लोग हैं। एंड डेफिनेटली मैं ऐसा गुड कंटेंट आप लोगों के सामने लेकर आते रहूंगा। तो मैं मिलता हूं आप लोगों से अगली वीडियो पे। मैं shivansh bhasin साइनिंग ऑफ।